Guys welcome back to Vikram tutorial. आज का टॉपिक है झारखंड का ऐतिहासिक परिचय। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले पॉइंट है, झाड़ियों एवं वनों की बहुलता के कारण इस राज्य का नाम झारखंड पड़ा है। देखिए, जितने भी हमारे स्टूडेंट जो हमारे वीडियो को देखते हैं, मैं सभी से यही कहना चाहता हूं कि अभी तक जो तीन चार वीडियो झारखंड से रिलेटेड बना चुके हैं, उसको अगर नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में Jharkhand GK सर्च कीजिए, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा और वहां से आप सारे वीडियो को देख पाएंगे। हम कंटिन्यू आप लोग के लिए झारखंड से रिलेटेड वीडियो बनाएंगे, जिससे आने वाला जितना भी झारखंड का एग्जाम होगा उसमें को आप क्रैक कर पाएंगे। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। विभिन्न कालों में झारखंड प्रदेश को विभिन्न नामों से जाना जाता था। तो झारखंड का पहले अलग अलग नाम था, जैसे ऐतरेय ब्राह्मण में क्या कहा गया, वायु पुराण में क्या कहा गया, विष्णु पुराण में क्या कहा गया, महाभारत में क्या कहा गया, यानी अलग अलग ग्रंथों में अलग अलग काल में किस तरह से किस किस ग्रंथ में क्या कहा गया है, तो उसके बारे में हम लोग देखते हैं, यानी झारखंड का क्या नाम है। और कभी-कभी एग्जाम में ये पूछा भी गया है, तो आप लोग ये इसको बहुत अच्छे से तैयारी इसको कर लीजिएगा। तो सबसे पहले काल हम लोग जब देखते हैं ऐतरेय ब्राह्मण, तो ऐतरेय ब्राह्मण के समय में झारखंड का नाम पुंड्र या पुंड था। वायु पुराण ध्यान दीजिएगा, वायु पुराण में इसे मुरंड कहा गया। समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति जो अभिलेख था उसमें मुरुंड कहा गया। देखिए देखिए वायु पुराण में मुरंड और समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति में मुरुंड, थोड़ा सा अंतर है, ध्यान दीजिएगा। आप लोग थोड़ा सा अगर मेहनत करके रिवीजन कीजिएगा तो आपको याद भी रह जाएगा, ठीक है। याद रखना कोई बड़ी चीज नहीं है। अब है विष्णु पुराण। विष्णु पुराण बहुत इंपॉर्टेंट है। विष्णु पुराण में मुंड, यानी विष्णु पुराण में झारखंड को मुंड कहा जाता था। भागवत पुराण में किकट प्रदेश और महाभारत बहुत इंपॉर्टेंट है और ये पूछा भी गया, उसको महाभारत काल में पुंडरिक या पशु भूमि कहा जाता था। पूर्व मध्यकालीन संस्कृत साहित्य, यानी पूर्व मध्यकालीन संस्कृत साहित्य में इसे कलिंद देश कहा जाता था। अब आते हैं झारखंड कब कहा जाता था। तो झारखंड देखिए अभी लगातार तेरहवीं सदी, तेरहवीं सदी के ताम्रपत्र में झारखंड, तारीख ए फिरोज शाही में झारखंड, तारीख ए बंगला में झारखंड, सियार ओल मुख्तरीन झारखंड, कबीर और जायसी द्वारा झारखंड, अकबरनामा के द्वारा झारखंड। तो ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सभी आसान भी है, आपको दिमाग में रखना होगा। तेरहवीं सदी के आसपास जितने भी लेखक थे, ये सभी ने जितने ले, लेख लिखे यानी किताब लिखे, उसमें क्या बोला गया झारखंड को, झारखंड ही कहा गया। जबकि थोड़ा सा अंतर आप जाइएगा, अकबरनामा में झारखंड ही कहा गया, लेकिन आईने अकबरी, देखिए अकबरनामा में झारखंड, लेकिन आईने अकबरी में जो कहा गया वो कोकरा या खंकरा कहा गया, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, आईने अकबरी में कोकरा या खंकरा, जबकि अकबरनामा में झारखंड ही कहा गया। कौटिल्य का अर्थशास्त्र, ध्यान दीजिएगा, कौटिल्य का अर्थशास्त्र यानी चाणक्य के समय में है कि नहीं, तो इसको कहा गया कुक्कुट या कुक्कुट देश।
अब है आगे बढ़ते हैं और है टॉलमी द्वारा, तो टॉलमी द्वारा मुंडल, ध्यान दीजिएगा, टॉलमी द्वारा मुंडल, फाहियान द्वारा कुकुडलाड, फाहियान द्वारा कुकुडलाड, और वेन सांग देखिए खतरनाक, वेन सांग द्वारा कहा गया की ना सु फालाना, ठीक है, और कर्ण सुवर्ण भी कहा गया। मुगल काल में खुखरा या कुकरा कहा गया, मुगल काल में भी प्राय पूछा देखिए, लेकिन अकबर काल में आपको दिखाए कि अकबर काल में अकबरनामा में झारखंड, जबकि आईने अकबरी में कोकरा या खंगरा, वही चीज यहाँ पे मुगल काल में खुखरा या कुकरा कहा गया। तुजुक ए जहांगीरी जब उसी समय का काल था तो खोखरा कहा गया, ठीक है, थोड़ा सा अलग अलग है। ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन काल में इसे छोटा नागपुर कहा गया, आपको पता भी होगा छोटा नागपुर प्रदेश और छोटा नागपुर आपको पता भी होगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा कुछ नोट है, झारखंड प्रदेश का सर्वप्रथम साहित्यिक उल्लेख ऐतरेय ब्राह्मण में मिलता है, इसलिए शुरू ऐतरेय ब्राह्मण से मिला। झारखंड शब्द का प्रथम पुरातात्विक प्रमाण तेरहवीं शताब्दी के ताम्रपत्र में मिलता है, जो कि हम बात कर दिए। और जो स्टार वाला तारांकित जो प्रश्न था, पॉइंट था, वो आपको परीक्षा में पूछा भी गया है। वैन सांग ने राजमहल क्षेत्र के लिए किंग की चिंग काइला था, इसके पहाड़ी क्षेत्र के लिए दामिन एको शब्द का प्रयोग किया। दामिन एको याद रखिएगा, झारखंड से रिलेटेड है। आप कैप्टन टेनर के सर्वेक्षण के आधार पर अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में दामिन एको की स्थापना हुई है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। कैप्टन टेनर के सर्वेक्षण के आधार पर अठारह सौ सैंतीस में दामिन एको की स्थापना हुई थी। प्राचीन काल में संथाल परगना क्षेत्र को नरीखंड, ध्यान दीजिएगा, संथाल परगना जो क्षेत्र है, जो जैसे देवघर आता है, इसमें देवघर, दुमका ये सभी आते हैं, तो संथाल परगना क्षेत्र को नरीखंड तब बाद में कांकजोल के नाम से भी संबोधित किया है। अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में दक्षिण पश्चिमी फ्रंटियर एजेंसी की स्थापना के बाद इस एजेंसी का मुख्यालय विल्की विल्किंस विल्किंसनगंज या किशुनपुर के नाम से जाना जाता था, थोड़ा याद रखिएगा, जिसे बाद में रांची के नाम से जाना गया। तो ये सब क्षेत्र याद रखने के बाद क्या होगा, आपको जो इतिहास आगे में पढ़ा पढ़ेंगे उसमें बहुत सारी चीज़ें आपको जानने में हेल्प होगा, ठीक है। अब बात करते हैं इधर झारखंड के में आदिवासियों का प्रवेश, तो जनजाति है असुर, और महत्वपूर्ण बात झारखंड की प्राचीनतम जनजाति और रांची, लोहरदगा और गुमला में ये पाया जाता है। बिरजिया या बिरहोर या खड़िया संभवतः कैमूर की पहाड़ियों से होकर छोटा नागपुर में प्रवेश हुआ। कोरबा के बारे में कुछ नहीं दिया। मुंडा उराव हो, मुंडाओं ने नागवंश की स्थापना में योगदान दिया था। उराव झारखंड में राजमहल तथा पलामू नामक दो शाखाओं में बसे थे। तो ये सब याद रखिएगा ना, तो ज़्यादा आपको समझने में और क्वेश्चन को सॉल्व करने में आसानी हो जाएगा। चेरो खरवार संथाल, एक हजार ईस्वी पूर्व तक चेरो खरवार और संथालों को छोड़कर झारखंड में पाए जाने वाली सभी जनजातियां छोटा नागपुर क्षेत्र में बस चुकी थी। पूर्व मध्यकाल में संथाल हजारीबाग में बसे और ब्रिटिश काल में संथालों का विस्तार संथाल परगना क्षेत्र में हुआ। तो आज इतना ही चीज हम लोग जानेंगे, अगले क्लास में और भी चीज जानेंगे।
धीरे धीरे करके सभी चीज़ों को पढ़ेंगे, यानी हर एक चीज़ आपको बताने वाले हैं। लगातार हम वीडियो लाएंगे और एग्जाम जैसे ही होगा लगभग सारे क्वेश्चन को हम कवर कर देंगे। जैसे जैसे एग्जाम का डेट आएगा हम दो से तीन वीडियो आप लोग के लिए प्रोवाइड करेंगे। तब तक आप वीडियो देखने के लिए सबसे पहले विक्रम ट्यूटोरियल चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सारे दोस्तों को बता दें जो कि झारखंड का एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं। Thank you very much.